नमस्कार, सुस्वागतम, वेलकम, अभिनंदन। मैं हूं आपके साथ आपकी होस्ट एंड दोस्त डॉक्टर y Rakhi. आपका स्वागत अभिनंदन है फाइव मिनट स्टोरी पर। आज मैं आपको जो कहानी सुनाने जा रही हूँ, छोटी सी कहानी है, लेकिन क्योंकि आज दिन है मंगलवार का और नौमी तिथि है, तो आज पवन पुत्र हनुमान जी के मंदिर में जाकर मीठा पान अर्पण करें, केले का भोग लगाएं, बहुत अच्छा होगा। अरे कुछ नहीं कर सकते तो हनुमान जी के मात्र दर्शन करें, सुंदरकांड बजरंग बाण जरूर पढ़ें। एक बार एक राजा ने अपने पूरे के पूरे अपने जो राजमहल के बाहर ऐलान करवा दिया अपने गांव के गांववासियों को, अपनी प्रजा को, कि कल सुबह जब राज दरबार के दरवाजे कक्ष खुलेंगे तो जो व्यक्ति आएगा सबसे पहले और जिस चीज़ को छुएगा वो चीज़ उसकी हो जाएगी। तो कल सुबह टाइम पर पहुंच जाएं और कक्ष खुलते ही अपनी अपनी मनपसंद चीज़ें उठाकर ले जाएं। सारे के पूरे के पूरे गांव के अंदर शोर मच गया। सब रात भर जागते रहे और ये सोचने लगे कि सुबह सबसे पहले कैसे पहुंचे। कोई बोले मैं हाथी लूंगा, कोई बोले घोड़ा लूंगा, कोई बोले आसन लूंगा, कोई बोले सिंहासन लूंगा। इस तरह से इस तरह से पूरी रात बीत गई। तो कोई कहता कि मैं घोड़े हाथी बिल्ली लूँगा, तो कोई कहता रानी के सारे जेवर ले लूँगा, कोई कहता मैं तो जाऊँगा और रसोई में से राशन ले लूँगा। सुबह राज दरबार के जैसे ही जो है दरवाजे खुले, सब भागे और अपनी अपनी पसंद का सामान उठाने लगे। राजा सिंहासन पर बैठा हुआ सब कुछ देख रहा था और चुपचाप थे। वो जो व्यक्ति जो चीज़ उठा रहा था उसके ऊपर बैठ जा रहा था, उसे लेने की, उसे उठाने की कोशिश कर रहा था। इतने में भीड़ में एक बुजुर्ग व्यक्ति आया और उसने जाकर सीधा राजा को छू लिया। सीधी बात, जिसने राजा को छू लिया, जो व्यक्ति जिसका राजा हो गया उसका तो सब कुछ हो गया, मतलब सब चीज़ों पर उसका राज हो गया। ज़िंदगी में हम भी यही गलती कर रहे हैं। आप और हम भगवान की बनाई हुई इस दुनिया में बड़ा घर, बड़ी गाड़ी, बड़ा बंगला, बड़ी ऐशो आराम, बड़ा सोफ़ा, बड़ी चीज़ें, बड़ा लैपटॉप, बड़ा फ़ोन लेने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन हम परमपिता परमात्मा को छूना भूलना, उसके साथ जुड़ना भूल जा रहे हैं। अगर हम उनके साथ जुड़ गए ना तो उसकी पूरी कायनात हमारी हो जाएगी, फिर हमें किसी चीज़ की ज़रूरत। इसीलिए अपने आप को बदलिए और रोज़ सुबह की शुरुआत परमपिता परमात्मा के साथ करिए। मंदिर नियम से जाइए। 2022 में भी खुद को बदलिए। अगर परमपिता परमात्मा आपके साथ हो गए तो एक कायनात आपके साथ हो जाएगी, उसकी बनाई हुई हर चीज़ आपके पास चल कर आएगी। तो अगर प्यार करना है ना तो परमपिता परमात्मा प्रभु ईश्वर रब से कीजिए और उसके बाद देखिए जब वो आपका हो गया तो उसकी बनाई हर चीज़ आपकी हो जाएगी। कहानी कैसी लगी ज़रूर बताइएगा, कमेंट्स में जय माता दी लिखिएगा, कहानी को शेयर ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि कर भला तो हो भला और भला का उल्टा लाभ और लाभ का उल्टा भला होता है। तो आप दूसरों का भला सोचिए, ऑटोमेटिकली फिर आपका भला होगा, क्योंकि कलयुग कहता है जो देगा वही मिलेगा। तो हमेशा हमेशा प्रभु को पाने की कोशिश कीजिए, उसके साथ जो जुड़ी हुई लग्जरी है वो तो चलकर घर खुद ही आ जाएगी। फिलहाल दीजिए इजाज़त, नमस्कार।